आप मेंसे कितने लोग किसी दिन सुभा उठने के बाद बेवज़े बहुत बुरा महसूस करते हैं, बिल्कुल बेवज़े, अगर साल में कम से कम दो तीन बार भी ऐसा हो रहा है, अगर ऐसा है, तो आपको सोने से पहले कुछ चीज़ें करनी चाहिए, ये बहुत ही महत्वप चीज़ों को बढ़ा सकते हैं, आप नींद में सुखदता ये अप्रियता को बहुत कुछलता से बिना रुकावट के बढ़ा सकते हैं, आप दिन में भी उन्हें बढ़ा सकते हैं, पर कई रुकावटे होंगी, वो बहुत कुछलता से नहीं होता, पर अगर आप किसी निश पुचित तरह से सोने जाते हैं, और सुभा बहुत बुरा महसूस करते हुए उठते हैं, बिलकुल बेवजा, तो मतलब आप रात में बहुत कुशलता से चीजों को सेते हैं, खराबंडों को, बात सिर्फ मानसे का शांती की नहीं है, ये समय के साथ बड़ी शारिरिक तो रात को सोने से पहले, आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना चाहिए, अगर आप मास और वैसा भोजन करते हैं, तो उसे सोने से कम से कम तीन से चार घंटे पहले खाएं, ताकि पाचन पूरा हो जाए, सोने से पहले थोड़ा पानी पी कर सोने जाएं, आप देखेंगे कि इसी से वो ठीक हो जाएगा, एक आसान चीज की जा सकती है, वो है स्नान, हमेशा सोने से पहले नहाएं, इस से काफी फरक पड़ता है, इस मौसम में ठंडे पानी से नहाना मुश्किल हो सकता है, तो आप गुन-गुने पानी से नहाएं, रात को गर्म पानी से नहाएं, गुन-गुना पानी ले, यह आपको सजग बनाता है। आप सोचेंगे, अरे मैं सो नहीं पाऊंगा। कोई फर्क नहीं पड़ता, आप 15-20 मिनटे आदे घंटे बाद सोएंगे, मगर नींद बहतर आईगी, क्योंकि इससे कुछ चीजें हट जाएंगी। जब आप नहाते हैं, तब सिर्फ तवचा की गंदगी नहीं हटती। क्या आपने देखा है? जब आप बहुत तनाव और चिंता में होते हैं, तब सिर्फ नहाने से ऐसा लगता है, मानो बोज लगभग उतर गया हो। क्या आपने ये नहीं देखा है? तो ये सिर्फ तवचा की सफाई नहीं हैं। पानी के शरीर पर गिरने से बहुत सारी चीजें होती हैं। सनान एक बहुत बुनियादी भूत चुद्धी है, क्योंकि आपका शरीर सतर प्रतिशत से अधिक पानी हैं। अगर आप उस पर पानी गिराएं, तो एक तरह का शुद्धी करण होता है, जो तवचा की सफाई से पर हैं। एक और चीज अगर आप करना चाहें, आप बस एक जैविक तेल का दिया जला लें। रूई की बाती और कोई भी तेल, यहां आप क्या इस्तिमाल करते हैं। उत्तर पर बैठ कर उसे करें। अगर आप ईशा क्रिया करना चाहते हैं, तो वो नेट पर उपलब्ध है। आम तोर पर भारत में आपसे कहा जाता है कि सोते समय अपना सिर उत्तर दिशा की ओर नहीं रखना चाहिए। आपको पता है? अगर आप रात में उत्तर की ओर सिर करके सोते हैं, जब आप लेटे हुए होते हैं, तो धीरे धीरे खून आपके दिमाग की ओर बढ़ने लगेगा। जब दिमाग में रक्त संचार बढ़ जाएगा, तो आप शांती से नहीं सो पाएंगे। अगर आपके दिमाग में किसी प्रकार की भीतरी कमजोरी है, या आप अधिक उम्र के हैं, तो आप नींद में मर सकते हैं, हैम्रिज हो सकता है। क्योंकि ज्यादा खून दिमाग में घुसने की कोशिश करता है, जहां खून की नसें बाल जैसी होती हैं, और चुम्ब की शक्ती कुछ ज्यादा खून भेचती है। सीधे खड़े होते समय ऐसा नहीं होता। जैसे ही आप लेटते हैं, सिर की ओर ये खिजाव इतना तीवर होता है कि खून धीरे-धीरे दिमाग की ओर जाने की कोशिश करता है। तो इससे बचने के लिए, ये सिर्फ उत्तरी गोलार्थ के लिए है। अगर आप ऑस्ट्रेलिया जाएं तो आपको सिर्फ दक्षिन की ओर नहीं करना चाहिए। अगर आप भारत में तो आपको सिर्फ उत्तर की ओर नहीं रखना चाहिए। आप उसे और किसी भी तरह रख सकते हैं, वो ठीक है। इसे अपने मन में रखें कि आप सच में नाशवान हैं ठीक है? सिर्फ शब्दों में नहीं सच में आप अभी मर सकते हैं आप युवा हो या बूड़े कोई फर्ट नहीं पड़ता आप अभी मर सकते हैं हाया ना सोने से पहले बिस्तर पर बैठ कर सोचें कि ये आपकी मृत्यु शईया है आपके पास जीने के लिए सिर्फ एक मिनिट और है पीछे मुड़ कर देखें कि आपने आज जो किया क्या वो सार्थक है? सिर्फ ये आसान अभ्यास करें और आप नहीं जानते कि ये असल में कब होगा? आप मृत्यु शईया पर बैठे होंगे या अस्पताल में लेटे होंगे और कई तरह की चीजें आप से जुड़ी होंगी किसे पता वो कैसे होगा? पर रोज इसका आनंद लें कि आप अपनी मृत्यु शईया पर बैठे हैं पीछे मुड़कर देखिए कि आज मैंने इन 24 घंटों में जो किया है क्या वो सार्थक है? क्योंकि अब मैं मर रहा हूँ अगर आप ऐसा करेंगे तो आप एक सार्थक जीवन जीएंगे मेरा विश्वास कीजिए तो रोज रात को सोने से पहले आप सभी को ऐसा करना चाहिए आखरी तीन मिनट जो भी चीज़ें आपने इकठा की हैं शरीर, मन की बातें, चीज़ें छोटी चीज़ों को अंदेखा मत कीजिए ये छोटी चीज़ें बड़ी चीज़ें मैंने देखा है कि कैसे लोग अपना तकिया भी लेकर चलते हैं क्योंकि वो बहुत महत्वपूर्ण है तो आपका तकिया आपकी चपल अगर आपके रिष्टे हैं सब कुछ जो आपने इकठा किया है उसे एक और रख कर सोईए अगर आप इस थिती में सोईगे तो आप अधिक रोष्णी अधिक उर्जा और आपकी कलपना से भी अधिक संभावनाओं के साथ जागेंगे बस जीवन के रूप में सोईए पुरुष एस्तरी के रूप में नहीं इस या उस रूप में नहीं सब कुछ नीचे रख दीजे बस ये बहुत आसान है सिर्फ मींद की साधना कम से कम इतना आपको करना चाहिए